Gujrat ने Mumbai को धोया, Points Table में बादशाहत पाया। जी हां, ipl 2023 का 35वां मुकाबला Gujarat Titans versus Mumbai Indians के बीच मुकाबला खेला गया। यह मुकाबला एक तरफा रहा, जहां Gujarat Titans ने पहले बल्लेबाजी में अपना साम्राज्य हासिल किया। जो इनके डेथ ओवर्स के स्पेशलिस्ट बैटर हैं, उन्होंने Mumbai के गेंदबाजों की जमकर धुनाई की और लास्ट पांच ओवरों में 77 रन स्कोर स्कोर बोर्ड पे लगा दिए और 207 रनों का विशाल का स्कोर भी स्कोर बोर्ड पे इन्होंने लगाया। तो आप देख सकते हैं कि 20 ओवरों में 207 रन Gujarat Titans ने बनाए। जब इसके जवाब में चेज करने आई Mumbai टीम तो शुरुआती ओवर्स में ही वो पूरी तरीके से लड़खड़ा गए थे और जो स्टार्ट मिलना चाहिए था वो स्टार्ट नहीं मिल पाया। ईशान किशन काफी ही स्लगिश दिख रहे थे पिच पर और काफी संघर्ष करते हुए दिखे। बिलो 100 उनका स्ट्राइक रेट रहा। अगर हम Mumbai Indians के स्कोर कार्ड पर नजर डालें तो उन्होंने 20 ओवरों में मात्र एक सौ बावन रन बनाए, 9 विकेटों के नुकसान पे, और 55 रनों से यह मुकाबला उन्हें गंवाना पड़ गया और Points Table में उन्हें भारी नुकसान भी हुआ। एक तो नेट रन रेट का नुकसान हुआ, प्लस एक दो पॉइंट जो अर्जित कर सकते थे वो, वो नहीं कर पाए और लगातार दो ऐसे मुकाबले रहे जहां उनके डेथ बॉलरों ने उनको निराश किया। पिछले मैच में 90 के आसपास स्कोर उन्होंने पांच ओवरों में कंसीड किए थे Mumbai Indians के डेथ बॉलरों ने। इस मैच में लगभग 77 रनों का स्कोर उन्होंने पांच ओवरों में कंसीड कर दिया। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी लचर है उनकी गेंदबाजी। आज के मैच में जोफ्रा आर्चर नहीं थे, जिस कारण रेले मेरेडिथ और जैसन बेहरेनडॉर्फ के ऊपर यह जिम्मेदारी थी। पिछले मैच में अर्जुन तेंदुलकर को ट्राई किया गया था, वो 31 रन कुटे गए थे, जिस कारण उनको इस बार रिस्क नहीं लिया गया। तो कैमरून ग्रीन उनके जगह बॉलिंग करने आए तो उन्होंने भी लगभग 22 रन के आसपास अपने ओवर में कंसीड कर दिया, जिस कारण जो मोमेंटम मिला Gujarat Titans को वहां से डेविड मिलर, अभिषेक मनोहर और तेवतिया के तो क्या ही कहने भाई साहब, वो 4 से 5 गेंद लेते हैं और पूरा का पूरा इंपैक्ट अपना छोड़कर मैच में चले जाते हैं। क्या प्लेयर हैं ये समझ में नहीं आता, चाहे फिनिशिंग टच चेज के वक्त देना हो, चाहे टारगेट सेट करने के वक्त देना हो, मात्र उनको गेंदे भी 5 से 6 Gujarat Titans देती है। थोड़ा सा जाति उनके साथ होती है, वो थोड़ा सा अच्छे कैलिबर के प्लेयर हैं, उनको अधिक से अधिक गेंदें दिन मिलनी चाहिए जिससे उनका टैलेंट विश्व पटल पर और निखर कर आए और अपनी प्रतिभा वो छोड़ पाए, क्योंकि 5-6 गेंदों पे क्या ही बैट्समैन कर पाएगा, 20-22 रन बहुत करेगा। तेवतिया जैसा कैलिबर वाला बल्लेबाज तो बना लेगा। तो थोड़ा सा तेवतिया के साथ नाइंसाफी जरूर हो रही है, लेकिन जितना भी मौका मिल रहा है उतने में ही वो अपना छाप छोड़ने में सक्षम रह पा रहे हैं, समर्थ रह पा रहे हैं, जिस कारण Gujarat Titans को हमेशा वो सेफ स्कोर दे देते हैं, चाहे वो चेज का वक्त हो, चाहे वो टारगेट सेट करने का वक्त हो। इस विन के साथ जो 55 रनों का जीत रहा, इसके साथ Gujarat Titans ने Points Table में भी बादशाहत हासिल कर ली है। अगर Points Table में नजर डालें तो आपको दिख रहा होगा कि चेन्नई सुपर किंग्स जरूर नंबर वन पे है, लेकिन पॉइंट्स पे आप नजर डालेंगे तो पांच पांच विन के साथ दोनों ही टीमें 10 पॉइंट के साथ पहले नंबर पे हैं। अगर नेट रन रेट वहां पे देखा जाए तो वहां पे डिफरेंस है, थोड़ा सा डिफरेंस है, अदरवाइज दोनों टीमें पहले नंबर पे आ चुकी हैं पॉइंट्स के मामले में, और नेट रन रेट के मामले में गुजरात थोड़ा सा नीचे हो जा रही है दूसरे पोजीशन पे। तीसरे पोजीशन पे राजस्थान रॉयल्स है आठ अंकों के साथ और लखनऊ सुपर जायंट्स आठ अंकों के साथ चौथे, रॉयल चैलेंजर बैंगलोर आठ अंकों के साथ पांचवें, फिर पंजाब किंग्स आठ अंकों के साथ छठवें, Mumbai Indians यहां पे छह पॉइंट हो गए, सात मैच खेल लिए हैं। ये इनके लिए थोड़ा सा सेटबैक है कि लगातार दो मैच उनके डेथ बॉलर्स उनको हरवा दिए हैं और ये जो कॉम्बिनेशन है उनका डेथ बॉलिंग का वो सटीक बैठ नहीं पा रहा है। जोफ्रा आर्चर जरूर इस बार वापसी की है, लग रहा है पूरी तरीके से वो फिट नहीं है और Mumbai Indians उस पर रिस्क भी नहीं लेती हुई दिख रही है। कोलकाता नाइट राइडर्स जरूर खस्ते हालत में है और ये आठवें स्थान पे है चार पॉइंटों के साथ, नौवें पे सनराइजर हैदराबाद और दसवें पे दिल्ली कैपिटल्स दस अंकों के साथ। तो जो टॉप की चार टीमें हैं इनका हालात जरूर खस्ते हैं, लेकिन जो टॉप की सिक्स टीमें हैं वो आपस में फाइट करती हुई दिख रही हैं और कोलकाता और मुंबई के पास भी अभी चांसेस हैं कि वो टफ फाइट दे सकते हैं, टॉप फोर के कंटेंडर में आ सकते हैं, लेकिन इनको अब अपने बाकी बचे हुए मुकाबलों में से लगभग सारे के सारे मुकाबले जीतने होंगे, तब जाकर ये ऊपर वाली टीमों को टक्कर देते हुए नजर आएंगे। तो आज के मुकाबले में गुजरात का बोलबाला रहा। एक बार हम लोग स्कोर कार्ड पे नजर डाल लेते हैं कि किसने कितना का स्कोर किया। तो अगर Gujarat Titans की तरफ से बात करें तो उन्होंने 20 ओवरों में 207 रनों का स्कोर किया। इनके तरफ से शुभमन गिल ने छप्पन रनों का योगदान किया चौंतीस गेंदों में। हार्दिक पांड्या कुछ खास नहीं कर पाए। फिर मिलर की बारी आई तो उन्होंने छियालीस रन बना डाले 22 गेंदों पे, जिसमें दो चौके और चार छक्के शामिल थे। तो अभिनव मनोहर ने बयालीस रन बनाया इक्कीस गेंदों पे, क्या शानदार बल्लेबाजी रही इनकी, तीन चौके और तीन छक्के जड़े। तो वहीं राहुल तेवतिया की तो तूफानी पारी आई, पांच गेंदों में ही बीस रन जड़ दिए। अगर हम मुंबई की गेंदबाजी पर नजर डालें तो वहां पे कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा। पीयूष चावला हर बार की तरह इंप्रेस करते हुए दिखे, चार ओवरों में चौंतीस रन देकर दो विकेट लिए, यही इनके हाईएस्ट विकेट टेकर रहे। मुंबई चेज में बुरी तरीके से फ्लॉप रही, उनका कोई भी बल्लेबाज वहां पे टिकता हुआ रन बनाता हुआ नहीं दिखे, चाहे टॉप ऑर्डर की बात करें, चाहे हम मिडिल ऑर्डर की बात कर लें, चाहे हम फिनिशर्स की बात कर लें, सभी स्ट्रगल करते हुए नजर आए। निहाल वधेरा ने जरूर चालीस रन की पारी खेली, लेकिन वो पारी तब आई जब लगभग Mumbai Indians मैच हार चुकी थी। चालीस रन बनाया इक्कीस गेंदों पे तीन चौके और तीन छक्के जड़े। अगर हम बॉलिंग सेक्शन देखें वो Gujarat Titans का, तो वहां पे बहुत ही इंप्रेसिव बॉलिंग हुआ। राशिद खान और उनके जो अफगानिस्तानी स्पिनर हैं नूर अहमद द्वारा, दोनों ने जमकर टाइट लाइन पे गेंदबाजी की और Mumbai के मिडिल ओवर्स में उनको बांधे रखा बल्लेबाजों को। राशिद खान ने चार ओवर में सत्ताईस रन देते हुए दो विकेट, तो आज नूर अहमद का दिन रहा जिन्होंने चार ओवर में सैंतीस रन जरूर खर्चे, लेकिन तीन विकेट जिसके लिए उनको रखा गया है विकेट टेकिंग स्किल के लिए, वो काम करके दिया और महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण सफलताएं दिलाई। जो सबसे महत्वपूर्ण सफलता थी वो सूर्यकुमार यादव का कॉटन बोल्ड था। इनके अलावा मोहित शर्मा ने चार ओवर में अड़तीस रन दो विकेट लिया, हार्दिक पांड्या ने दो ओवर में दस रन देते हुए एक विकेट। तो ये पूरा मैच का रिपोर्ट कार्ड रहा और बुरी तरीके से यहां पे फ्लॉप दिखी Mumbai Indians Gujarat Titans के आगे, और अपने घर में Gujrat ने हरा दिया है Mumbai को और Points Table में वो अब चेन्नई के साथ पहले स्थान पे आ गए हैं दस अंकों के साथ। नेट रन रेट के मामले में वो थोड़ा सा पीछे हैं। तो अपने रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।